हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम यहाँ पे हम कुछ stocks के बारे में बात करने वाले हैं। आ, कल के दिन हमने बहुत सारे stock ट्रेड किए आ, मतलब मैंने बताए थे उनमें से नवा आठ परसेंट चला है रेलटेल पाँच परसेंट चला है और गणेश हाउसिंग वो भी छः सात परसेंट चला तो बहुत सारे stock ऐसे चले। दो तीन stock जो नहीं चले उनके बारे में मैं अपडेट दूंगा और बाकी जो कल लेने लायक stock है जिनमें intraday मूवमेंट आ सकती है या फिर स्विंग मूवमेंट भी आ सकती है उन stocks के बारे में बात करेंगे। तो चलिए उनके बारे में जानते हैं कौन से stock है। फर्स्ट मैं आईएफसीआई से शुरू करना चाहूँगा क्योंकि हमने आ, कल इसके बारे में बात की थी और ये stock जो है मैंने कहा था कि 66.5 के ऊपर यहाँ पे बाइंग बननी चाहिए जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ठीक ठाक है अभी भी आ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें एसएल जो था हमारा 63 का था अभी share जो 64.5 चल रहा है 64.5 के नियर चल रहा है तो इतना कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। अभी stock आप होल्ड कर सकते हो विदाउट एनी पैनिक। तो एक मूवमेंट इसमें आ सकती है। अगेन अगर 67 के ऊपर थोड़ी क्वांटिटी बाय करनी है तो बाय कर सकते हो, नहीं करनी है तो कल अगर दोनों साइड कोई ना कोई आपको रिजल्ट मिल जाएगा। ओके, और कल इनसाइड बार बनी जाए तो भाई परसों के लिए आराम से एकदम रिलैक्स हो जाइए क्योंकि उसके बाद उसको चलना ही है, ठीक है। So I F C I is one of a best bet for me. अभी यहाँ पे देख सकते हैं कैपेसाइट ये भी नहीं चला, uh, मैं इसके बारे में कल भी मैंने आपको बताया था। सो अगेन कुछ नहीं करना है, अगर आपने बाय किया है थ्री थर्टी थ्री के ऊपर तो भाई चुपचाप होल्ड कीजिए, कुछ मत कीजिए। और हमारा एसएल मैंने पहले कहा था कि थ्री सिक्सटीन थ्री फिफ्टीन के नियर आ रहा है, तो जब तक एसएल नहीं जाता तब तक कुछ नहीं करना है, पेशेंस रखो। मार्केट इतने जल्दी रिवॉर्ड नहीं देता जितने जल्दी आपको लग रहा है। पेशेंस के सिवा आपको यहाँ पे पैसा नहीं बनने वाला, ठीक है। आ, मैं यहाँ पे नेक्स्ट stock पे जाऊँगा, एच एस सी एल। अभी stock में मैंने कल भी इसमें बात की थी और आज भी मैं बोलूँगा कि इसमें आ, इसके ऊपर ही बाय करना है थ्री थर्टी थ्री के ऊपर। आज इनसाइड बार होके क्लोज हुआ है और अगर आप इसको लोअर टाइम फ्रेम में देखते हो आवरली में तो भाई अगेन मैं कह रहा हूँ कि दो तीन दिन से इसमें कब बनते जा रहे हैं, तो आवरली टाइम फ्रेम में तो इसमें अगेन एक और बन गया आज, तो शायद से आज नहीं तो कल परसों इसको ब्लास्ट होना ही है, आ, मुझे तो लग रहा है। बाकी देखते हैं क्या होता है। No one know what happen next, but still यहाँ पे हम लोग यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हैं, या फिर इतनी तो चीज़ें हमने बैक टेस्टिंग की हुई है कि कहाँ से stock चलना चालू होता है और कहाँ से नहीं। So it's a better setup for me. अभी देखते हैं कल क्या होता है, बट एक ही इशू इसमें कि पाँच पाँच परसेंट का सर्किट stock है, कोई दिक्कत नहीं, सर्किट stock में भी आप ट्रेड कर सकते हो। Okay, next stock is a हुडको। अभी यहाँ पे आप uh, बहुत सारे लोगों ने भी ये stock अपने वॉच में रखा होगा और ध्यान रख रहे होंगे। आज इनसाइड बार है, बहुत क्लासिक मुझे लग रहा है ये। गैप अप जो हुआ था उस गैप अप की मतलब कोई बड़ा फील नहीं हुआ है, गैप अप अभी भी थोड़ा पेंडिंग है, बट मैं कहूँगा कि ठीक है, इतना कोई इसमें प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं है, ठीक है।
अभी ऐसे एक ट्रेड था डाटा पैटर्न सेम टाइप में था, गैप अप हुआ था, तीन चार दिन तक टाइट क्लोजिंग था। अभी इसमें पाँच दिन हो गए और वो एक अच्छा खासा चला था। आप डाटा पैटर्न का जाके कभी भी चार्ट चेक कर सकते हो, आपको थोड़ा इसमें सिमिलरिटी दिखेगी, बट उसमें जो मतलब जिस लेवल्स पे वो ट्रेड कर रहा था या फिर जिस सेटअप पे वो ट्रेड कर रहा था, ये और वो थोड़ा अलग अलग है। बट इन द एंड जो लॉजिक है उसके पीछे gap up and the tight closing since five days is a very good. Okay, हम यहाँ पे टू एटी सेवन के ऊपर बाय करेंगे और एस एल हमारा रहेगा टू सेवेंटी फाइव। तो यहाँ पे तीन चार परसेंट का एस एल पड़ रहा है, बट अगर मूवमेंट आ गई तो इसमें एक अच्छी खासी मूवमेंट आ, आ सकती है। इसमें बहुत अच्छी खासी इंस्टीट्यूशंस बाइंग भी आपको देखने को मिली होगी पिछले दिनों में और कंटिन्यू वो चलती जाएंगे। आपको इस stock को अगर इवन थोड़े शॉर्ट टर्म के लिए भी पकड़ना है तो आप पकड़ सकते हो, बहुत बढ़िया stock है। हुडको मैं अगेन कह रहा हूँ बेटर stock लग रहा है कल के लिए। और टाटा पावर पे आ जाते हैं, इसमें मैंने आज थोड़ी क्वांटिटी बाय कर रखी है, बहुत लो क्वांटिटी है, near to near three four percent of my portfolio, because पैसा ख़त्म हो गया भाई trading के लिए। <laughs> सारे stock में इन्वेस्ट है तो भाई पैसा ही नहीं है। बट जो लोग न्यू है उनमें आप देख सकते हैं जिनके पास मनी अवेलेबल है, एक, एक बेटर ट्रेड यहाँ पे आपको मिल सकता है टाटा पावर। आज के डे के हाई के ऊपर भी बाय कर सकते हो, टू परसेंट का एसएल पड़ेगा खाली इसमें, मतलब बाइंग लेवल आपके आ जाएंगे चार सौ पचपन और यहाँ पे आपको अगर एग्जिट करना है मतलब एसएल आप यहाँ पे रख सकते हैं चार सौ सैंतालीस, मीन्स यहाँ पे दो परसेंट के आसपास का एसएल पड़ रहा है खाली, बट बेटर लग रहा है। जो सेलिंग थी फोर्थ जून की उसके नियर आके कंसोलिडेट कर रहा है और गिरने का नाम नहीं ले रहा है। तो भाई अगर इसमें मूवमेंट आ गई तो बढ़िया मूवमेंट आ सकती है। ऑलरेडी पावर stocks वगैरह तो बूम में चलने वाले थोड़े दिनों में। और एक हर्षा इंजीनियरिंग है, आ, मुझे बेटर लग रहा है। सेम सेटअप हमने कल बहुत सारे stock में देखा, इवन नवा में भी ऐसा ही सेटअप था और वो आठ परसेंट चला। गणेश हाउसिंग भी अच्छा खासा चला, उसमें भी सेम सेटअप था। आ, अभी इसमें आप देखोगे तो भाई अच्छी खासी मूवमेंट आके फिर एक फ्लैग टाइप बन गया है। बट मुझे लग रहा है अगर आपको बाय करना है तो इसको आज के डे के हाई के ऊपर या फिर यस्टरडे हाई के ऊपर बाय करना पड़ेगा, जो कि पाँच सौ चौंसठ के लेवल एस एल आपको इसमें फाइव फोर्टी रखना पड़ेगा। बहुत अच्छा ट्रेड है, अगर आप ले सकते हो, मनी है तो इसमें ट्रेड कर सकते हो। ब्यूटीफुल मूवमेंट मिला तो छः सौ के टारगेट intraday में अचीव हो सकते हैं। एक अच्छा ट्रेड है, इसमें आप वॉच आउट रखिए ज़रूर। और नेक्स्ट मेरे लिए पड़ेगा ये इंडोटेक करके है, बहुत छोटी, मतलब एक कह सकते हैं कि भाई बहुत इनलिक्विड टाइप कंपनी है, बट मुझे बहुत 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 सुंदर लगी। सो ये थर्ड है, ठीक है, थर्ड कप बन रहा है और मुझे बहुत ब्यूटीफुल लग रही है। आ, इसके ऊपर इसमें बाय की जा सकती है या फिर आप इसके ऊपर भी बाय कर सकते हो। इसके ऊपर बाय करोगे तो बहुत छोटा एसएल पड़ेगा, बट वही है कि रिस्क ज़्यादा हो जाएगी। रिस्क क्यों ज़्यादा हो जाएगी? क्योंकि आप बहुत अर्लियर एंटर कर रहे हो। आप अगर ब्रेकआउट लेवल्स पे एंटर करते हो तो भाई वहाँ पे थोड़ा रिस्क कम होता है, बट पाँच परसेंट का सर्किट का है तो इसमें अर्लियर ही एंटर करना पड़ेगा, तभी जाके मूवमेंट या फिर यहाँ पे पैसा दिखेगा। नहीं तो इसके ऊपर दो परसेंट ऑलरेडी मूव हो चुकी होगी, उसके बाद तीन परसेंट और फिर मूवमेंट आएगी तो फिर ऊपर जाएगा। वो तो भाई किसी को नहीं पता है, हम लोग एक आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है। एसएल रखना है आपको इसमें सोलह सौ अस्सी बाइंग लेवल इसके ऊपर करना है। सत्रह सौ चालीस के ऊपर ही बाय करो तो बढ़िया रहेगा, ओके। सोलह सौ अस्सी एस एल है और सत्रह सौ चालीस के ऊपर बाय करना है। नेक्स्ट stock है यहाँ पे सुप्रीम पावर, बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है मुझे, आप यहाँ पे देख सकते हैं इनसाइड बाहर है और इसमें आपको ब्यूटीफुल नहीं लग रहा होगा तो मैं ये आपको टाइम फ्रेम दिखाता हूँ, ठीक है। सुप्रीम पावर है और एक अच्छा खासा stock है, बहुत इलिक्विड है, बट मैं कहूँगा कि इसमें अगर मूवमेंट आती तो पैसा बन सकता है, इस सर्किट का कोई लिमिट नहीं है। और आपको अगर बाय करना है stock तो भाई दो सौ चौंसठ के ऊपर इसको बाय कीजिए और एसएल थोड़ा दूर रखना पड़ेगा आपको, दो सौ सत्ताईस, इसमें एसएल बहुत ज़्यादा दूर हो जाएगा। तो अगर आपको इसमें बाय करना है बारह तेरह परसेंट का एसएल है, आप इसके डे का भी एसएल रख सकते हो, बट शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई एक और स्विंग बना दिया ना इसने, मतलब एक और दो ऐसे कैंडल बन गई तो फिर यहाँ पे एसएल हिट होके फिर एग्जिट ना होना पड़े, ऐसा बन गया ना तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। और नहीं पता है कल क्या हो सकता है ना, इसके लिए क्या कह रहा हूँ मैं, आप एक चीज़ कर सकते हो उसमें, आप लो क्वांटिटी में पहले खरीदिएगा, उसके बाद अगर आपको लग रहा है तो फिर आप हैवी क्वांटिटी में जा सकते हैं, ठीक है। अभी तक तो लो क्वांटिटी में ही खरीदेगा, मतलब मैक्सिमम फाइव और ten percent of your portfolio, ज़्यादा मत लगाइएगा, ठीक है, पहले ही लिक्विड stock है। Third is a Navkar corporation, it's not a best bet for me, but यहाँ पे एक मिल सकता है, अगर मूवमेंट आ जाएगी तो इसके ऊपर एक मूवमेंट आ सकती है, एक सौ सात के ऊपर मूवमेंट आ सकती है और अच्छा खासा मूवमेंट आ गया तो भाई एक सौ बीस तक भी जा सकता है। और इसमें भी थोड़ा क्या हो जाए आपका एसएल थोड़ा बड़ा हो रहा है, ठीक है। आ, मैं स्विंग लो पकड़ूंगा, फाइव पॉइंट फाइव परसेंट का एसएल हो रहा है, five point six percent around, तो वो एसएल पड़ रहा है आपका। तो कोई नहीं, अगेन टेन और ट्वेल्व परसेंट की पोजीशन बनाइए, उससे बड़ी पोजीशन मत बनाइए। बढ़िया लग रहा है ये भी सेटअप, वॉल्यूम भी अच्छा खासा पंप हुआ था कुछ दिनों पहले, उसी के अंदर ये पाँच छः कैंडल जो बन रही है वो बन रही है, बहुत अच्छी मुझे यहाँ पे लग रही है, ओके। और ऐसे अच्छा लगता है <laughs> जो कैंडल स्टिक पैटर्न है मुझे ये बढ़िया लगता है in compare to other candle stick, ठीक है। सो एक और stock है यहाँ पे, कंटेनर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, यहाँ पे देख सकते हैं एक बढ़िया सेटअप मुझे लग रहा है, एक फ्लैग मतलब अच्छा खासा चला था stock और ऊपर से यहाँ पे आके फ्लैग बना रहा है, और ये फोर जून की सेलिंग है तो उसके नियर ही बना रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके ऊपर एक एंट्री बन सकती है और एंट्री लेवल आपको क्या है ग्यारह सौ पचास है, एस एल बहुत छोटा पड़ेगा ग्यारह सौ पच्चीस, मतलब यहाँ पे दो परसेंट के आसपास का एस एल पड़ रहा है, बट मूवमेंट आ जाएगी तो मूवमेंट अच्छी खासी इसमें आ सकते हैं। और पी एस यू stocks तो आपको पता ही है सभी के रडार पे। तो ये कुछ stocks थे भाई, I F C I, Capacit'e, H S C L, हुडको, टाटा पावर, हर्षा, इंडो, इंडोटेक, सुप्रीम और नवकार कॉर्पोरेशन और कॉनकॉर इंडिया, ठीक है। तो ये कुछ stocks थे जो कि मुझे कल के लिए बढ़िया लग रहे हैं, और कुछ मिले तो मैं Telegram चैनल पर डाल दूंगा, अगर आप वहाँ पे ज्वाइन नहीं हो तो ज्वाइन ज़रूर कीजिए। आज के लिए इतने ही, मिलते हैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram channel, Instagram, Twitter, Facebook चारों का लिंक एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिए। Thanks for watching video.